हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YCP English Mantra में। गाइस, कभी-कभी हमें अपने डे टू डे लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं, जैसे मैं तुम्हारा घमंड तोड़ूंगा, कौन इस आदमी का घमंड तोड़ सकता है, केवल तुम ही उसका घमंड तोड़ सकते हो। तो जब कभी बोलने होते हैं आपको ऐसे सेंटेंसेस जहां पर कहा जाए किसी का घमंड तोड़ना, तो वहां पर हम यूज करते हैं shatter someone's pride. इसका हिंदी मीनिंग है किसी का घमंड तोड़ना। तो आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा, इसके बाद लिखेंगे shatter someone's pride और लास्ट में अदर वर्ड आएगा। गाइस, यहाँ पर जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है वो हमारा सेंटेंस में टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा और यहाँ पर जो हमारा शैटर है वो हमारा as a main verb use किया जाएगा। इसके फॉर्म भी सेंटेंस में टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होते रहेंगे। कभी ये शैटर्स हो जाएगा, कभी शैटर्ड हो जाएगा, कभी शैटरिंग हो जाएगा। जैसा सेंटेंस होगा, जैसा टेंस होगा, वैसा हम वर्ब का फॉर्म यूज करेंगे। और गाइस, समवंस के प्लेस पे पजेसिव एडजेक्टिव आएगा, जैसे my, his, her, our, their, your. जैसा पजेसिव एडजेक्टिव आएगा सेंटेंस में वैसा हम यूज करेंगे। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। Now the first one is, मैं तुम्हारा घमंड तोड़ूंगा। I will shatter your pride, I will shatter your pride. Now the next one is, एक दिन तुम्हारा घमंड टूटेगा। One day your pride will be shattered, one day your pride will be shattered. Guys, हमारा पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, इसलिए हमने यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया है। Now the next one is, किसने उसका घमंड तोड़ा? Who shattered his pride, who shattered his pride. Guys, अगर यहाँ पर लड़की होगी तो हम हिज के प्लेस पे हर का यूज करेंगे और हमारा सेंटेंस होगा who shattered her pride, who shattered her pride. Now the next one is, कभी ना कभी उसका भी घमंड टूटेगा। Sooner or later her pride will also be shattered, sooner or later her pride will also be shattered. Guys, ये भी हमारा पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, इसलिए हमने यहाँ पर थर्ड फॉर्म यूज किया है। Now the next one is, कौन इस आदमी का घमंड तोड़ सकता है? Who can shatter the pride of this man, who can shatter the pride of this man. या फिर आप कह सकते हैं who can shatter this man's pride, who can shatter this man's pride. Now the last one is, केवल तुम ही उसका घमंड तोड़ सकते हो। Only you can shatter his pride, only you can shatter his pride. That's it friends, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो ये करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, यहाँ तुम्हारा घमंड कौन तोड़ेगा? तो गाइस, इस सेंटेंस का इंग्लिश क्या होगा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.